Hello viewers, learners, English सीखने वाले मेरे दोस्तों, आज मैं बहुत खुश हूँ आपके पास पाँच मिनट में English सीखे, पाँच मिनट में English सीखें। देखिए यह है कमाल का सेशन आज, और इसको मैंने नाम दिया है दस का दम। मैं Braham Sharoha एज यूजुअल आपके साथ, वीडियो नंबर टेन, और आज हम रियली कुछ आगे बढ़ेंगे, देखेंगे। चलिए थोड़ा आपको बताता हूँ कि वीडियो में क्या करना है। आज दस फ्रेंड्स को मिलेंगे, सात को तो आप मिल ही चुके हो, वो आपके साथ हैं, I, he, you, we, they, you, और तीन और फ्रेंड्स मिलाने जा रहा हूँ, इज एम आर। वीडियो को देखते रहिए पूरा, अच्छे लगते हैं आपको ये सेशंस, आप English सीख रहे हैं तो फिर करिए लाइक, सब्सक्राइब और शेयर, दैट्स राइट। और विदाउट एनी फर्दर डिले और देरी देर ना करते हुए सेशन सेशन को शुरू करते हैं। आपके मन में जो भी सवाल आ रहे हैं कमेंट बॉक्स में लिखिए, मैं आपके हर प्रॉब्लम का हर सोल्यूशन देने को तैयार हूँ। चलिए आपके बिलीफों को, बिलीफ्स को चेंज करने के लिए विजुअलाइजेशन शुरू करें। एक मिनट की एक्सरसाइज, आईज क्लोज कीजिए, एक लंबा सांस लीजिए, बैक को स्ट्रेट करिए और मेरे साथ याद कीजिए। देखिए अपने आप को, अभी आप कैसे हैं, जो आप कर नहीं पा रहे हैं, English सीख नहीं पा रहे हैं, आपकी लाइफ रुकी हुई है। इस पिक्चर को सामने लाएं, अपने सामने लाएं, छोटा बनाएं, शांत कर दें, जो भी कुछ इसमें हो रहा है उसको शांत कर दें, रोक दें, आवाज़ है जो भी है उसको रोक दें और छोटा बना के साइड में रख दीजिए लेफ्ट में। अब आप 180 सेशन देख चुके हैं पाँच मिनट के मेरे साथ, और आप अंग्रेजी फटाफट फराटेदार बोल रहे हैं। अपने आप को देखिए, आप कहाँ हैं, क्या आपने पहना हुआ है, कौन आपके साथ है, क्या लोग कह रहे हैं, क्या आप कह रहे हो, क्या सुन रहे हो, क्या फील कर रहे हो, एंजॉय कर रहे हो, कहाँ पर हो, किधर भी आप हो सकते हो, काम पर हो, घर पर हो, मॉल में हो, एंटरटेनमेंट, एजुकेशन, जहाँ भी आप फराटेदार English बोल रहे हैं, अपने आप को देखिए, सुनिए, फील कीजिए। इस पिक्चर को बहुत बड़ा बनाइए, लेफ्ट राइट सेंटर इतना रूम से बाहर कर दीजिए। अब वो छोटी वाली पिक्चर ले आइए जो लेफ्ट में रखी थी, और इसके पीछे बड़ी वाली पिक्चर को रख दीजिए, और जब मैं वन टू थ्री बोलूँ तो गिरा दीजिए। वन टू थ्री, छोटी पिक्चर गिरा दीजिए, बड़ी पिक्चर आप में जा चुकी है। आप फराटेदार English बोलने वाले बन चुके हैं, और आपको मैं कुछ टिप्स देने के लिए तैयार हूं। सबसे पहला टिप है टिप नंबर वन, जिसमें आपने ऐसे videos, पचास videos देखने हैं एक साथ लगातार, और आपके माइंड में फिर ये डर निकल जाएगा कि मैं ये कर नहीं सकता, मैं बोल नहीं सकता। और दस बारी जो भी एक्सरसाइज मैं दूंगा आपको, जो भी इसमें आपको सीखने को मिल रहा है English के बारे में, उसको दस बारी आप सुनो, बोलो, रिकॉर्ड करो, सुनो, बोलो और प्रैक्टिस करो। तो आपको क्या करना है, मूवीज़ देखनी है English में, सीरियल्स देखने हैं, न्यूज़ देखने हैं, सॉन्ग्स देखने हैं, देखते रहिए, बस चलाइए टीवी। मैं भी इसी तरीके से Telugu की पिक्चरें देखता हूँ, Telugu की न्यूज़ देखता हूँ और आज मुझे बहुत कॉन्फिडेंस आ रहा है कि मैंने करीब 200 से ऊपर वर्ड्स जान पाया हूँ। आप भी वर्ड्स को जानिए, फील कीजिए वर्ड्स को, उनको रट्टा ना मारिए, उनको फील करके कोई भी चीज़ आपके घर में है, ऑफिस में है, बाहर है, उसको चीज़ को देखिए और उसका आप मीनिंग याद कीजिए। जैसे कि आ, दुकान है तो वो शॉप बोलते हैं, तो दुकान को देखें तो शॉप बोलें, शॉप बोले दुकान को देखें, तो इससे आपके माइंड के अंदर में पिक्चर और वर्ड्स का ताना बाना बन जाएगा और ये रहेगा फैंटेस्टिक रूल आपके लिए। और भी मैं चाहूँगा आपको एक दो टिप देना। पहला, मेंटर ढूंढिए, नो Hindi रूल, Hindi में नहीं बात करनी है उससे, English में बात करनी है। अपने बारे में सोचना, अपने बारे में सेल्फ टॉक, अपने बारे में जो सोचे वो भी आप English में सोचें और सोच के फिर उसको लिखें। अगर आपको लिखना आता है तो लिखें, नहीं तो कोई बात नहीं, आप सोचें English में और आज से सोचना शुरू कर दीजिए। और आ, मैं आपको इस वीडियो के अंत में एक ऑफ़र भी देने वाला हूँ, उसके बारे में आप जान जाएंगे। पूरा वीडियो देखिए, वीडियो को तो दो बार ही देखिए क्योंकि आपने लर्न करना है, मैं भी लर्न कर रहा हूँ, मैं भी लर्नर हूँ आपके साथ में, मैं भी ऐसी videos देखता हूँ और Hindi से Hindi से Telugu या English से Telugu में इस तरीके से सीखता हूँ और बहुत मज़ा आ रहा है मुझे और आपको भी आ रहा होगा। ज़रूर लिखिए कमेंट बॉक्स में आपका एक्सपीरियंस क्या है। चलिए आज का लेसन दस का दम। दस का दम क्या है? दस का दम में सेवन फ्रेंड्स हैं हमारे जो हमने पहले देखे थे, I, he, you, we, they and you plural. ये आपके स्क्रीन पे आएंगे और साथ में इट. ये जो हैं इनको प्रोनाउन बोलते हैं, ये आपके दोस्त हैं, इसी से सारी English की कहानी यहाँ से शुरू होती है। और इनके साथ तीन और इनके छोटे भाई हैं, उनका नाम है इज, एम, आर. इनको भी याद कर लीजिए। और मैं दे रहा हूं आपको एक्सरसाइज। आई के साथ में लगेगा am, I am nice. He के साथ लगेगा is, he is good. You के साथ लगेगा आर. तो Hindi में बोलेंगे I am, मैं हूं, he is, वो है, you are, तुम हो। उसके साथ में आगे लगा दीजिए अच्छा, बुरा, काला, गोरा, नीला, ब्लू, ब्लैक, नियर, फार, जो भी आपका मन करे लगा दीजिएगा। इसके बाद में प्लूरल देखते हैं, वी, वी के साथ में लगेगा आर, दे के साथ में लगेगा आर, यू के साथ में लगेगा are. We are good, they are good, you are good. We are good मतलब हम अच्छे हैं, दे आर गुड मतलब वो लोग अच्छे हैं, और यू लोग, आप लोग अच्छे हो। तो ये मैंने आपके लिए सेंटेंसेस बना दिए हैं, दस बारी एक्सरसाइज करनी है। और मुझे ये वीडियो बना के बहुत खुशी हुई। मैं आपके फ्यूचर के लिए कामना करता हूँ, शुभकामना करता हूँ। और कल के वीडियो में आप इंतज़ार कीजिए मेरा। तब तक थैंक यू, गुड बाय।